Hi everyone, a very warm welcome to all of you present here. चलिए आज हम लोग देखते हैं Last 6 मंथ के इम्पोर्टेंट करेंट अफेयर्स को, जो आने वाले सभी एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए आज जो करेंट अफेयर्स है जनवरी से लेकर के अगस्त तक के करेंट अफेयर्स है और ये सेलेक्टिव करेंट अफेयर्स है, यहीं से क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा देश का पहला रेबीज मुक्त राज्य बना है? बताना है हाल ही में कौन सा राज्य पूरा देश का पहला रेबीज मुक्त, जहां पर रेबीज मुक्त हो चुका है, तो वो कौन सा राज्य है? ऑप्शन नंबर ए गोवा। कौन सा? Option number A Goa. Goa राज्य बना है रेबीज मुक्त। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन देखिए, 22 जून 2021 को किस राज्य में देश का बावनवां टाइगर रिजर्व बनाया गया? बताना है देश का बावनवां टाइगर रिजर्व कहाँ पर बनाया गया है? तो ऑप्शन नंबर बी राजस्थान में। कहाँ पर? ऑप्शन नंबर सी राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में तेलंगाना उच्च न्यायालय की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे शपथ दिलाई है? जरा गौर फरमाइएगा, तेलंगाना की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश है तो कौन है? Hima Kohli. Option number D Hima Kohli है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने एक रॉकेट से 143 सैटेलाइट लॉन्च कर नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है? बताना है कि एक, एक ही रॉकेट से 143 सैटेलाइट भेजने वाला पूरा विश्व का सबसे पहला और पहला रिकॉर्ड किसने बनाया? तो option number C space X. किसने बनाया है? स्पेस एक्स ने बनाया है, ऑप्शन नंबर सी ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पद्म पुरस्कार 2021 की घोषणा की गई। इस घोषणा के अनुसार किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? बताना है कि 2021 का पद्म पुरस्कार में पद्म विभूषण से सम्मानित होने वाले कौन से देश के प्रधानमंत्री हैं? तो option number B Japan. Japan के प्रधानमंत्री को शिंजो अबे को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में इक्यानवे, इक्यावनवें international film festival of India में किस फिल्म को गोल्डन पीकॉक अवार्ड, अवार्ड जीता है? तो बताना है कि कौन सा फिल्म है जिसने गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है, तो कौन सा फिल्म है आपका? ये आपका हो जाएगा, बताइए जल्दी, आप लोग बताइए जल्दी से बताइए, क्योंकि आप लोग करेंट अफेयर्स तो डेली पढ़ते हैं, आप लोग जल्दी से बताइए। तो क्या हो जाएगा? Into the darkness, option number A, है ना। चलिए मैं आप लोगों को ऑप्शन देने के बाद टाइम भी दूंगा, आप लोग पहले दीजिएगा फिर आंसर मैं बाद में दूंगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी से इसका आंसर बताइए आप लोग। हाल ही में व्यक्तिगत श्रेणी में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंध पुरस्कार 2021 किसे प्रदान करने की घोषणा की गई है? बताना है कि सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंध पुरस्कार 2021 किसे प्रदान करने की घोषणा की गई है? जल्दी से आप लोग, जल्दी से आप लोग आंसर दीजिए, फिर मैं बताऊंगा। तो option number C Rajendra Kumar Bhandari, किसे? राजेंद्र कुमार भंडारी को। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर जल्दी से आप लोग दीजिए।
हाल ही में घोषित बजट में वर्ष 2020-21 के लिए राजकोषीय घाटे का मूल अनुमान क्या रखा गया है? बताना है कितना परसेंट राजकोषीय घाटा 2020-21 में रखा गया है। जल्दी से आप लोग बताइए, जल्दी से बताइए। तो ऑप्शन नंबर ए 9.5 परसेंट, 9.5 परसेंट फिजिकल डेफिसिट यानी कि राजकोषीय घाटा 2020-21 का अनुमान रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से आप लोग बताइएगा आंसर। देखिए क्वेश्चन है, बजट में घोषित मित्रा स्कीम के तहत कितने सैटेलाइट पार्क टेक्सटाइल पार्क स्थापित किए जाएंगे? देखिए टेक्सटाइल पार्क है तो टेक्सटाइल पार्क क्या होता है? टेक्सटाइल पार्क मतलब कपड़ा, कपड़ा, टेक्सटाइल का मतलब होता है कपड़ा, वस्त्र। तो बताना है कि बजट 2000 बजट में घोषित मित्रा स्कीम के तहत कितने टेक्सटाइल पार्क स्थापित किया जाएगा? तो आप लोग बताइए, जल्दी से बताइए कितना किया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी सात, सात टेक्सटाइल पार्क स्थापित किया जाएगा और इसका जिक्र बजट में भी हुआ है, इसीलिए यह क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वीवीआई क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट 2021-22 में सरकार के व्यय का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? तो बताना है कि देखिए 2021-22 में सरकार का सबसे ज्यादा व्यय किस पर होता है, सबसे ज्यादा सरकार किस पर करती है? तो देखिए सरकार क्या करती है, ऋण लेती है और ऋण को अदा करती है, तो ऋण को अदा करती है साथ ही साथ ब्याज देना पड़ता है। तो सबसे ज्यादा खर्च होता है ब्याज जो है उसका अदायगी में, किसकी अदायगी में? ब्याज अदायगी में, यानी कि इंटरेस्ट को पेमेंट करने में सरकार का सबसे ज्यादा खर्चा होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में नागोजी ओंकोजो इवेला किस विश्व संस्था की पहली महिला महानिर्देशक बनी है? बताना है कि नागोजी ओंकोजो इवेला है ये किसकी महानिर्देशक है, और देखिए पहली महिला है इसीलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग जल्दी से बताइए इसका आंसर, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। तो देखिए यह W T O world trade organisation, विश्व व्यापार संघ, जो विश्व व्यापार संगठन, option number B, option number B इसका सही आंसर हो जाएगा। डब्ल्यू टी ओ की पहली महिला महानिर्देशक कौन बनी है? नागोजी ओंकोजो इवेला बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन का आंसर आप लोग जल्दी से दीजिए। हाल ही में मंगल ग्रह के अंतरिक्ष मिशन होप ने मंगल ग्रह के ऑर्बिट में प्रवेश किया है। यह मिशन किस खाड़ी देश द्वारा भेजा गया है? बताना है जो मिशन होप है, होप यह किस खाड़ी देश द्वारा भेजा गया है? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए इसका आंसर। तो देखिए जो होप मिशन है, यह होप मिशन मंगल ग्रह के अंतरिक्ष पर भेजा गया मिशन है और यह किसके द्वारा भेजा गया है? तो देखिए यह संयुक्त रात, संयुक्त अरब अमीरात, ऑप्शन नंबर डी, संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा भेजा गया है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी से इसका भी आंसर दीजिए आप लोग। हाल ही में भारत के किस स्थान पर धरती के सबसे प्राचीन जीव डिकिनसोनिया का जीवाश्म मिला है? बताना है कि डिकिनसोनिया का जीवाश्म कहाँ से मिला है। और देखिए सबसे प्राचीन है, धरती का सबसे प्राचीन जीवाश्म है, तो आप लोगों को बताना है कहाँ पर मिला है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो कहाँ पर मिला है? ऑप्शन नंबर बी भीमबेटका मध्य प्रदेश में। कहाँ पर? भीमबेटका मध्य प्रदेश में मिला है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कॉप 26 के अध्यक्ष ने प्रधानमंत्री से मुलाकात की है, तो बताना है कि कॉप 26 का आयोजन किस देश में किया जाने का प्रस्तावित है। कौन सा देश में कॉप 26 किया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बताइए जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए आप लोग। तो ऑप्शन नंबर सी ग्लासगो। कहां पर किया जाएगा? ग्लासगो में किया जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने ई कैबिनेट प्रणाली लागू की है? बताना है कौन सा राज्य है जिसने ई कैबिनेट प्रणाली लागू की है। जल्दी से बताइए आप लोग answer. Option number A Himachal Pradesh. Himachal Pradesh ने ई कैबिनेट प्रणाली लागू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर जल्दी से आप लोग दीजिए कि हाल ही में किस भारतीय शहर को 2020 टी ट्रीज, देखिए tea city of the world की मान्यता प्रदान की है। बताना है कि वो कौन सा भारत का शहर है जिसे tea tree city of the world, tree city of the world की मान्यता प्रदान की है। बताइए जल्दी से बताइए। Tree city of the world very very important है, तो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हैदराबाद। कौन सा? ऑप्शन नंबर सी हैदराबाद इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं है, देखिए इतना ही क्वेश्चन था। अब हम लोग इसको दो तीन पार्ट में पढ़ेंगे और Last 6 मंथ के करेंट अफेयर्स को हम लोग देखेंगे। और आप लोग विश्वास कीजिए, आप लोगों का जो अभी आने वाला एग्जाम ग्रुप डी का है, एसएससी जीडी का है, तो इन एग्जामों में आप लोगों को यहीं से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। एनटीपीसी सीबीटी 2 का क्वेश्चन जो भी एग्जाम आ रहा है, आने वाले जो भी एग्जाम है, आप लोगों को क्वेश्चन यहीं से देखने को मिलेगा। तो मेरे प्यारे साथियों, इस वीडियो को आप लोग दो चार दिन बाद और एक बार देखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा और अपने सगा संबंधी भाई बंधु को बताइए कि इस चैनल में ऑथेंटिक करेंट अफेयर्स डेली सुबह को पढ़ाया जाता है और प्रीवियस करेंट अफेयर्स को रिवीजन भी कराया जाता है, तो आप लोग इसका भरपूर आनंद उठाइए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगला वीडियो में। तब तक आप लोग घर में रहें, सुरक्षित रहें, अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और अपना तैयारी को बुलंद करते रहें। धन्यवाद।